हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ सरस्वती और सरस्वती के Saras Kitchen में आप सबका बड़ी बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, पंद्रह अगस्त की आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएँ। पंद्रह अगस्त आप सभी के लिए शुभ हो, मंगल हो। और चलिए बनाते हैं इसी बात पे tiranga barfi, जो बनाना बहुत आसान है और आज पंद्रह अगस्त है तो ये रेसिपी तो बनता है। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाना स्टार्ट करते हैं tiranga barfi. इसके लिए हमने लिया है यहाँ पे मूंगफली। तो ग्राम मतलब इसे कप से मैंने दो कप मूंगफली ले लिया है। आप किसी भी कटोरी आप मतलब इसे आप सेट कर सकते हो, नाप सक नाप सकते हो। तो हमने इसे गरम गरम कढ़ाई में डाल दिया है। अच्छे से इसे भुनेंगे, पर हाँ ये चीज़ ध्यान रखिएगा, इसे लो फ्लेम पे ये काम करना है, क्योंकि अगर हम हाई फ्लेम करेंगे तो ऊपर से छिलके जो हैं जल जाएँगे और अंदर से जो मूंगफली रहेगी वो कच्ची रहेगी। तो हमें कच्ची मूंगफली नहीं चाहिए। तो इसे देखिए, मूंगफली हमने अच्छे से भून लिया लो फ्लेम पे, तो इसका छिलका जो है आसानी से हट जा रहा है। तब हम निकाल देंगे एक बड़ी थाली में और इसे पंखे के पास रख देंगे, जल्दी से ठंडा हो जाए। जब ठंडा हो जाएगा तब इसे हाथ से मसलते हुए इसका छिलका हम हटा के रेडी कर लेंगे। मतलब इसके सारे छिलके जो है आराम से हम इसे निकाल देंगे कुछ इस तरह से। अब एक एक जो मूंगफली बचा हुआ है इसमें अगर छिलका भी रह गया तो कोई बात नहीं, एक दो रह जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं है। तो हमने इसे निकाल दिया, सारे छिलके साफ कर दिए हैं। अब हम इसे डालेंगे मिक्सर जार में, क्योंकि हमें इसे पाउडर बनाना है। चलिए बना लेते हैं पाउडर। तो यहाँ पे अच्छे से हमने पीस लिया, बिल्कुल बारीक पीसना है और एक साथ मिक्सर मत चलाइएगा वरना इसमें से ऑयल निकल जाएगा, तो ये चिपचिपा सा हो जाएगा, तो, तो हमें छानने में दिक्कत हो जाएगी। तो हम इसे अच्छे से छान लेते हैं, बिल्कुल फाइन हमें पाउडर चाहिए। तो हमने इसे छान लिया है। चलिए अब चलते हैं गैस की तरफ, इसे साइड में रखते हैं। तो यहाँ पे हम ले रहे हैं तीन तिहाई कप चीनी और उसका आधा हम इसमें पानी डाल के अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। हमें एक तार की चाशनी नहीं बनानी है, बट चीनी अच्छे से घुल जाए उतना ही काम करना है, ठीक है। तो चीनी घुल जाने पे हम इसमें डाल देंगे मूंगफली का पाउडर और इसे बिल्कुल फ्लेम लो कर देंगे। इस समय बिल्कुल फ्लेम लो है, या फिर चाहो तो दो तीन मिनट के लिए आप इसे बंद भी कर सकते हो गैस को, लेकिन हमने बिल्कुल इसे लो फ्लेम कर दिया है क्योंकि मूंगफली जो होता है बहुत ज़्यादा ऑयली होता है। अच्छा, एक चीज़ बताऊँ, इसमें कोई घी हमें नहीं डालने की ज़रूरत है। यहाँ पे हम डाल रहे हैं एक चौथाई कप अभी हमने मिल्क पाउडर ऐड किया है इसमें, और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे। और हमने एक चौथाई कप और मिल्क पाउडर डाल दिया, मतलब दो बार में हमने डाला है यहाँ पे मिल्क पाउडर जो है, ठीक है। अब इसमें थोड़ी सी इलायची पाउडर डाल देंगे और थोड़ा सा इसे चिकना होने के लिए हमने इसमें घी ऐड किया है। घी बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप नॉनस्टिक कढ़ाई में बन, बना रहे हो तो इसकी बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आप देख सकते हो ये बिल्कुल एक साथ आ गया है, तभी बिल्कुल रेडी हो गया है। और हमने इसे कम से कम पाँच मिनट तक पकाया है बिल्कुल लो फ्लेम पे। तो आप इस तरह से बिल्कुल ये अच्छे से कढ़ाई में चिपक रहा था, तब हम इसे निकाल देंगे थाली में। इसे ठंडा करने के लिए थोड़ा सा इस तरह से फैला दीजिए, पंखे में रख दीजिए दो मिनट, ये ठंडा हो जाएगा। अब tiranga barfi बनाना है तब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा कलर। तो यहाँ पे हमने एक हरा कलर और एक ऑरेंज कलर डाला है और वाइट वाला पार्ट बिल्कुल वाइट ही रहेगा।
अब कलर को हम अच्छे से मिक्स करेंगे, थोड़ा सा इस तरह से हाथ से मसलते हुए करोगे ना तो ये चिकना भी हो जाएगा और इसमें जो है कलर भी बढ़िया आ जाएगा। तो आप देख सकते हो बहुत ही प्यारा सा कलर हरे वाले का आ गया है। तब हम इसे रखेंगे इसके साथ और हाथ को धुल के हमें दूसरा कलर मिक्स कर लेना है, मतलब ऑरेंज कलर को हम मिक्स करेंगे। हाथ अगर नहीं धुलोगे तो इसका पार्ट जो आ जाएगा तो देखने में अच्छा नहीं लगेगा। तो दोनों पार्ट हमने अच्छे से कर दिया है। अब चलिए हम इसको कैसे लगाएँगे ये देखते हैं। तो यहाँ पे हम ले रहे हैं एक पॉलीथीन और इसके ऊपर रखेंगे। पहले वाइट पार्ट को हम कर लेंगे, हल्का सा बेलन के सहायता से इसे हम बेल के थोड़ा सा बढ़ा देंगे और ये बेलन से करने से ना ये चिकना हो जाएगा। तो आप इस तरह से अच्छे से सेट कर लीजिए। बहुत ही इजी रेसिपी फ्रेंड्स, आप इसे आराम से बना सकते हो, जब चाहो बना लो, कोई दिक्कत नहीं होगी इसमें। अगर ऐसे ही बर्फ़ी बनाना चाहते हो आप नॉर्मल सी व्रत वगैरह के लिए, तो आप इसमें से बस फूड कलर जो हमने ऐड किया ये हटा दीजिए और इसे बर्फ़ी के शेप में सेट कर दीजिए, काम आपका हो जाएगा। और यहाँ पे हमने सभी कलर को इस तरह से हल्का सा बेलते हुए बस इस तरह से कर देना है। तो आप देख सकते हो इसकी मोटाई देखो कितना मोटा है ये लेयर कितना। तो हमने पहले ऑरेंज लगा दिया है, अब इसके ऊपर हमने लगा दिया है वाइट वाला। अब लास्ट में हम लगा देंगे हरा वाला कलर, लेकिन इससे पहले हल्का से इसे बेल देंगे, मतलब बराबर कर देंगे, ठीक है। अब इसके ऊपर हम हरा वाला कलर लगा देते हैं। हरा वाला कलर बहुत प्यारा लग रहा है, बिल्कुल शाइनिंग शाइनिंग से दिख रहा है। तो यहाँ पे इस तरह से अच्छे से इसे हम सेट कर देंगे और इस तरह से पलट के और वापस से हम थोड़ा सा इसके ऊपर डालेंगे नारियल का बुरादा, जिसे खाने में भी बर्फी बहुत टेस्टी लगेगी और देखने में थोड़ा सा अच्छा लगता है। तो थोड़ा थोड़ा सा नारियल का बुरादा हम इसमें ऐड करके और हल्का सा इसे बेलन से प्रेस कर देंगे ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए, ठीक है। अब इसे हम पाँच से दस मिनट तक फ्रिज में छोड़ देंगे ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए, तब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। बस ज़्यादा देर नहीं, हम इसे फ्रिज में रखेंगे, पाँच से दस मिनट रखेंगे, इसे ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं रखेंगे। तो यहाँ पे थोड़ा सा ना इसे नारियल वाला पार्ट जो है छूट रहा था तो मैंने इसे अच्छे से प्रेस करके और रख दिया था फ्रिज में। पंद्रह मिनट बाद हमने फ्रिज से निकाला है। तो आप देख सकते हो इस तरह से बर्फ़ी को कट कर लीजिए। पहले इसमें निशान लगा लीजिए फ्रेंड्स, वरना जैसे बर्फ़ी है ना तो बड़े छोटे साइज बनती है तो अच्छा नहीं लगता देखने में। तो इस तरह से पहले आप निशान लगा के फिर उसके बाद इसको कट कर लीजिए। बहुत ईजिली इसकी कटिंग हो जाती है और इसे आप कई दिन तक स्टोर करके रख सकते हो, मतलब दस पंद्रह दिन तो रख ही सकते हो आराम से। लेकिन इतना दिन रखता है कौन, इतना स्वादिष्ट बनते हैं ये सारी चीज़ें जो है एक ही दिन में चट हो जाता है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी जो बर्फ़ी है बिल्कुल तिरंगा बनके तैयार हो गई है। हमने इसे थोड़ा सा कट किया है ना तो ये जो कलर है ये हल्का सा मिक्स हो गया था और किसी में हुआ है किसी में नहीं हुआ, बस इतना ही था। बहुत ही बढ़िया बर्फ़ी तैयार है, तो ज़रूर इसे एक बार ट्राई करिएगा। वीडियो अच्छी लगेगी तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और ज़्यादा अच्छी लग जाए तो शेयर कर दीजिए। कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें, कमेंट करके ज़रूर बताएँ आपकी आज की रेसिपी आपको कैसी लगी। बने रहने के।